वीवर्स एक ऐसी लेडी जिसके पास डार्क डीमंस की पावर थी, जिसकी मदद से उसने गाँव वालों पर हमला करना स्टार्ट कर दिया था। यहाँ तक कि गाँव का राजा भी उसके साथ मिल जाता है। लेकिन कुछ वॉरियर्स अपने राइट्स के लिए उस डीमन लेडी से लड़ना चाहते थे, पर उनके पास इतनी पावर ही नहीं थी कि वो उसका सामना कर सके। उस डीमन लेडी को हराने का सिर्फ़ एक ही तरीका था, लाइफ ऑफ़ स्वॉर्ड, जो दूर कहीं पहाड़ों में रखी गई थी। तो अब देखना है कि एक वॉरियर अपने दोस्तों के साथ निकल पड़ता है एक खतरनाक जर्नी पर, जिसमें उन्हें सामना करना पड़ेगा जानलेवा क्रिएचर्स और मॉन्स्टर्स का, जो अपने किसी भी दुश्मनों को ज़िंदा नहीं छोड़ते थे। और हम भी उन लोगों की मदद करेंगे लाइफ ऑफ़ स्वॉर्ड हासिल करने में। कहानी की शुरुआत में हमें एक राजा दिखाया जाता है और उसने तो बहुत ही पावरफुल होने के लिए एक डीमन लेडी का साथ देना स्टार्ट कर दिया था, जिसका नाम दाजी होता है। दाजी के पास तो डार्क एनर्जी की शक्तियाँ थी, जिसकी मदद से वो और राजा मिलकर अपने आसपास के सभी किंगडम्स को डिस्ट्रॉय करते जा रहे थे। एक दिन जब उनके गाँव में एक ऑफिसर इन्वेस्टिगेशन करने आता है तो इस बारे में दाजी को तुरंत ही पता चल गया था। उसने तो अपनी डिमोनिक पावर्स का यूज़ करते हुए ऑफिसर पर हमला कर दिया था। दाजी तो अपने सारे दुश्मनों के साथ ऐसा ही करती थी। वहीं दूसरी तरफ़ हमें कुछ वॉरियर्स को दिखाया जाता है, जो मिलकर दाजी और किंग पर हमला करने जा रहे थे, क्योंकि राजा ने उनके बहुत सारे लोगों को बंदी बना के रखा था। उन वॉरियर्स की मदद उनके मास्टर कर रहे थे, जो कुंग फू कराटे और व्हाइट मैजिक में माहिर होते हैं। एक फुल प्रूफ प्लान बनाने के बाद वो वॉरियर्स चुपके से एक टनल में पहुँच गए थे, जिस रास्ते से वो अपने लोगों तक पहुँच सकते थे, जहाँ पर उन्हें कैद किया गया था। वहीं महल में दाजी बाकी सभी के साथ इकट्ठा हुई थी, क्योंकि वो सब एक फेस्टिवल सेलिब्रेट कर रहे थे, जिसमें कि वो उस गाँव के एक प्रीस्ट की बलि देना चाहते थे। वहीं दूसरी तरफ़ वो सारे वॉरियर्स महल के गार्ड्स को मारते हुए आगे बढ़ते जा रहे थे। उनमें से जैकी नाम का वॉरियर काफ़ी पावरफुल होता है और अब वो सब उस जगह पर पहुँच गए थे, जहाँ उनके गाँव वालों को कैद करके रखा गया था। लेकिन वो सब तो जेल की सलाखों को तोड़ ही नहीं पा रहे थे। तब जैकी अपने व्हाइट पावर्स का यूज़ करता है और उन बस्ती वालों को वहाँ से आज़ाद कर देता है। लेकिन इन सभी पावर्स का यूज़ करने की वजह से राजा के एक जनरल को इस बात का पता चल गया था, इसीलिए वो निकल पड़ता है उन वॉरियर्स को रोकने के लिए। वहीं दाजी राजा के साथ होती है। दरअसल उन लोगों ने जिस प्रीस्ट को पकड़ा था, उसकी आँखों में जो भी देखेगा उसे अपना फ्यूचर दिखाई देगा। इसीलिए अब वो राजा अपना फ्यूचर देखना चाहता था। लेकिन जैसे ही वो प्रीस्ट की आँखों में देखता है, तभी उसे अपनी मौत दिखाई देती है, जो कि आने वाले समय में जल्द ही होने वाली थी। राजा तो ये देखकर एकदम से डर जाता है और अब उसने तो प्रीस्ट को जान से मारने का आदेश दे दिया था। लेकिन सही मौके पर वहाँ मास्टर आ जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ़ जैकी और बाकी सारे लोग अपने गाँव वालों को छुड़ाकर भाग रहे थे। लेकिन अब तो राजा के सिपाहियों ने उन्हें घेर लिया था और वो सब तो लगातार हमला करते ही जा रहे थे। लेकिन उन सभी वॉरियर्स ने कैसे भी करके गाँव वालों को एक सेफ़ जगह पर पहुँचा दिया था। पर अब उनका पीछा कर रहा था राजा का जनरल, जो अपने एक बहुत ही खूंखार जानवर के ऊपर सवार जैकी और उसका भाई सभी लोगों को भेज देते हैं और खुद महल में रुक जाते हैं उन सिपाहियों से लड़ने के लिए। जैकी ने बड़ी चालाकी दिखाई। उसने तो अपनी बिजली की पावर्स का यूज़ करते हुए एक बहुत ही बड़ी दीवार को गिरा दिया था, जिससे कि जनरल और उसके सिपाही बाहर ना आ सके।
वहीं महल में दाजी अपने असली रूप में आ गई थी और उसके पास तो बहुत ही बड़े बड़े टेंटिकल्स थे। अब तो दाजी लगातार मास्टर पर हमला करते ही जा रही थी। उसने मास्टर को एक श्राप दे दिया था, जिसकी वजह से मास्टर काफी कमजोर पड़ते जा रहे थे। तभी वो प्रीस्ट अपनी एक जादुई आंख निकालकर मास्टर की तरफ फेंक देता है, जिसकी पावर से वो जल्द ही रिकवर हो जाएंगे। लेकिन दाजी उन्हें ये करते हुए देख लेती है, इसीलिए अब दाजी ने अपने एक टेंटिकल की मदद से उस प्रीस्ट की आंख को ले लिया था। अब उस जगह पर जैकी और उसका भाई भी आ गया था, जो राजा के सिपाहियों से लगातार लड़ते जा रहे थे। जैकी ने मास्टर की मदद करने के लिए अपनी पावर्स का यूज करते हुए दाजी पर हमला कर दिया था, लेकिन सिर्फ इतनी पावर्स होना काफी नहीं था दाजी को हराने के लिए। दाजी तो उल्टा उन सभी पर पलटवार कर रही थी और सच में उसके सामने कोई भी टिक ही नहीं पा रहा था। लेकिन तभी मास्टर ने एक बहुत ही बड़े बर्ड को वहाँ पर बुला लिया था, जिस पर वो सारे लोग बैठकर वहाँ से जाने लग जाते हैं। उस प्रीस्ट ने अब अपनी दूसरी आंख निकालकर मास्टर के पास फेंक दिया था, जो मास्टर को सही सलामत मिल जाता है। मास्टर तो तुरंत अपने वॉरियर के साथ वहाँ से चले गए थे, पर अब दाजी का तो पावर लेवल और भी बढ़ गया था, क्योंकि उसके पास प्रीस्ट की जादुई आंख थी। और अब वो सब मिलके प्लान बनाते रहते हैं कि वो कैसे मास्टर और उनके किंगडम पर हमला करेंगे। जब मास्टर और बाकी सब अपने किंगडम में आ जाते हैं, तब जाकर ये बात रिवील होती है कि दाजी ने जो मास्टर को श्राप दिया था, उसकी वजह से मास्टर जब भी अपनी पावर्स यूज करेंगे तो उनकी एज कम होती जाएगी और साथ ही साथ वो अपनी सारी पावर्स भूलते जाएंगे। इसलिए अब मास्टर के पास सिर्फ एक ही रास्ता था दाजी को खत्म करने का, और वो था लाइफ ऑफ स्वॉर्ड। वो तो एक बहुत ही पावरफुल तलवार थी जो दूर कहीं पहाड़ों में ही जाकर मिलेगी। अब यहाँ हमें जैकी को दिखाया जाता है जो अपने पावर्स की प्रैक्टिस कर रहा था। दरअसल सालों पहले जैकी के पास उड़ने वाले पंख थे, लेकिन एक डरावना हादसा होने की वजह से जैकी को उड़ने से काफी डर लग रहा था, इसीलिए जैकी के वो बड़े बड़े पंख उसका साथ नहीं दे रहे थे। सच में जैकी तो अब एकदम से फ्रस्ट्रेट हो गया था। तभी मास्टर जैकी को बुलाकर उसे वो पावरफुल तलवार ढूंढने का नक्शा देते हैं। मास्टर तो जैकी को तलवार के बारे में सारी चीजें बता रहे थे, जैसे कि उस तलवार को कोई भी ऐरा गहरा नहीं ले सकता था, बल्कि वो तलवार तो खुद ही अपना मालिक चुनती थी, और अगर जिसने भी उस पावरफुल तलवार को हासिल कर लिया तब वो गोल्डन ड्रैगन में कन्वर्ट हो जाएगा, और उसी वॉरियर के पास इतनी ताकत होगी कि वो दाजी के डार्क एनर्जी से लड़ पाएगा। मास्टर को जैकी के ऊपर पूरा भरोसा था, इसीलिए उन्होंने और किसी को नहीं बल्कि जैकी को वो तलवार ढूंढने के लिए कहा था। लेकिन उस तलवार तक पहुंचने की पूरी जर्नी में जैकी को जानलेवा मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा, इसीलिए उसकी थोड़ी सी मदद करने के लिए मास्टर अपने बगीचे के पॉन्ड से एक छोटा सा जादुई बॉल निकालते हैं, जिसमें तो नीजा नाम का एक छोटा सा क्रिएचर था, और अब वो भी जैकी के साथ उसके जर्नी में जाएगा और उसकी हेल्प करेगा। मास्टर ने जैकी को तीन सीक्रेट गिफ्ट दिए थे, जिसका यूज जैकी अपनी इस खतरनाक जर्नी में कर सकता था, और अब वो तो बिना टाइम वेस्ट के अपने सफर पर निकल पड़ता है। शुरुआत में तो जैकी को काफी मजा आ रहा था, लेकिन कई दिन बीतने के बाद भी उसे तो वो जादुई तलवार मिल ही नहीं रही थी। तभी अचानक जैकी के एक गिफ्ट में से कुछ बाहर निकलता है, और वो तो सिर्फ छोटा सा पौधा था, लेकिन उसे तलवार तक पहुंचने के सारे रास्ते पता थे, इसीलिए अब वो जैकी को सही रास्ता बताते रहता है। लेकिन उस रेगिस्तान में कुछ ही दूर जाने के बाद जैकी पर एक बहुत ही बड़े सेंटीपीड ने हमला कर दिया था और वो तो बहुत ही ज्यादा खूंखार और डरावना लग रहा था। लेकिन उस बड़ी से सेंटीपीड को इस बारे में क्या पता था कि जैकी बहुत ही पावरफुल वॉरियर है और अब जैकी ने अपनी दोनों तलवारों का यूज करके उस सेंटीपीड को मार दिया था। इसी दौरान नेजा ने जैकी का एक दूसरा गिफ्ट चुरा लिया था और जब नेजा उसे खोलता है तब उसके अंदर तो एक छोटा सा ड्रैगन प्रिंस होता है जिसने नेजा के मुंह पर जहरीली गैस छोड़ दी थी और अब उसी गैस की वजह से नेजा अपने इंसानी रूप में कन्वर्ट हो जाता है। नेजा तो वहाँ से भागने की कोशिश कर रहा था पर जैकी तो उसे कैसे भी पकड़ लेता है। वहीं दूसरी तरफ महल में राजा बहुत सारे बॉडी पार्ट्स का यूज करके एक आर्टिफिशियल लड़की को बना रहा था जिसका नाम उसने डी रखा था और अब राजा उसे कमांड देता है कि वो कैसे भी करके उस जादुई तलवार को ढूंढ कर लेके आए। यहाँ जैकी और नेजा चलते चलते एक अनजान जगह पर आ गए थे। अंदर जाने के बाद उन दोनों को एक आदमी मिलता है जो वहाँ की रेत को कंट्रोल करने में मास्टर था और अब तो उस वॉरियर ने रेत के अंदर एक गोल्डन वेपन बना दिया था। नेजा को वो गोल्डन वेपन काफी पसंद आ गया था, पर जब वो उसे लेने जाता है तब उस वॉरियर ने तो नेजा पर हमला करना स्टार्ट कर दिया था। नेजा तो लगातार उसके हमलों से बचता ही रहता है, पर अब लड़ाई ज्यादा बढ़ने की वजह से जैकी भी नेजा की मदद करने के लिए आ गया था और अब उन तीनों के बीच एक घमासान लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। पर अचानक से वो तीनों लड़ाई करते करते एक अलग ही दुनिया में आ जाते हैं। अब वो पावरफुल वॉरियर तो अपने असली रूप में आ गया था। दरअसल ये आदमी दाजी के ही श्राप की वजह से यहाँ पर कैद था, इसीलिए अब सही सलामत आगे बढ़ने के लिए जैकी ने अपना तीसरा गिफ्ट निकालकर सामने रख दिया था, जिसमें से एक डॉग निकलता है और अब उस वॉरियर को तो वो डॉग काफी पसंद आ गया था, इसीलिए अब वो उस डॉग को लेकर वहाँ से जाने लगता है। यानी कि अब जैकी और नेजा मरने से बाल बाल बच गए थे और अब वो दोनों अपनी जर्नी वापस से स्टार्ट कर देते हैं। काफी रात होने के बाद जैकी और नेजा एक गांव में पहुंच जाते हैं और अब वो दोनों ये डिसाइड करते हैं कि वो दोनों अलग अलग होकर उस तलवार को ढूंढेंगे। जैकी तो रिलैक्स करने के लिए गांव में थोड़ा घूमता रहता है, पर तभी जैकी को गांव में वही लड़की दिखाई देती है जिसे कि राजा ने तलवार ढूंढने के लिए बनाया था। जैकी को तो वो लड़की देखते ही पसंद आ गई थी, लेकिन उसमें इतनी हिम्मत ही कहाँ थी कि वो जाकर उसे बोल दे, इसीलिए अब वो तलवार ढूंढने में लग जाता है। इसके बाद वो छोटा सा पौधा जैकी को एक जादूगरनी के बारे में बताता है जिसके पास मैजिकल नाव थी। दरअसल वो नाव किसी को भी अपने मंजिल तक पहुंचा सकती थी, इसीलिए जैकी नाव को चुराने के लिए जादूगरनी के पास पहुंच जाता है, लेकिन अब उन्हें चोरी करते हुए जादूगरनी ने देख लिया था, इसीलिए अब वो जैकी और उसके दोस्तों पर हमला करना स्टार्ट कर देती है। अब उस चोरी में अचानक डी भी शामिल हो गई थी और अब वो सब जादूगरनी को चकमा देकर वहाँ से बाहर निकल जाते हैं। अब तो जैकी नेजा और डी के साथ नाव को लेकर समुद्र में उतर गए थे। रास्ते में डी नेजा से उसी तलवार के बारे में बात कर रही थी, पर अब नेजा को तो शक हो गया था कि डी को उस पावरफुल तलवार के बारे में इतना सब कुछ कैसे पता है, इसीलिए नेजा डी को दुश्मन समझ के उस पर वार करने लग जाता है। पर अब उस छोटे से ड्रैगन प्रिंस ने नेजा के चेहरे पर जहरीली गैस छोड़ दी थी, जिसके इफेक्ट से नेजा वापस से अपने क्रिएचर वाले फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। इसी बहाने जैकी और डी की नजदीकियां काफी बढ़ गई थी और वो सब अपना सफर तय करते जाते हैं। पर अब उस राजा को इस बारे में पता चल गया था कि डी तो जैकी के साइड हो गई है, इसीलिए राजा डी की सारी तलवार वाली मेमोरीज इरेज कर देता है, यानी कि अब डी पूरी तरीके से आजाद थी। अब तो जैकी नाव लेकर समुद्र के एकदम बीचों बीच आ जाता है, लेकिन उसे इन सारी चीजों में कुछ गड़बड़ी लग रही थी। जब वो अपने पौधे से इस बारे में पूछता है तब वो बताता है कि इस जगह पर ड्रैगन प्रिंस का घर है और वो तो कैसे भी करके अपने घर पर जाना चाहता था। ड्रैगन प्रिंस तो अपने फादर को आवाज देने लगता है और तभी उसके फादर जो कि ड्रैगन किंग थे अपने एक बहुत ही बड़े ऑक्टोपस को उसे लाने के लिए भेज देते हैं। वो ऑक्टोपस तो पानी से बाहर निकल के नेजा और ड्रैगन प्रिंस को पकड़कर सी पैलेस में लेकर आ जाता है। दरअसल ये सारी चीजें नेजा की एक चाल थी, क्योंकि नेजा का एक बहुत ही पावरफुल हथियार जिसका नाम फायर व्हील था वो इसी जगह पर चुरा के रखा गया था। इसीलिए अब नेजा ड्रैगन किंग से अपना हथियार मांगने लगता है, पर ड्रैगन किंग के आदमियों ने तो नेजा पर हमला करना स्टार्ट कर दिया था। नेजा भले ही छोटा हो गया था पर उसकी मैजिकल पावर्स अभी भी उतनी ही थी, इसीलिए वो सारे लोगों को चकमा देकर किंग से अपनी फायर व्हील हासिल कर लेता है। अपने पावरफुल वेपन के कांटेक्ट में आने पर नेजा तो वापस से अपने इंसानी रूप में कन्वर्ट हो गया था। अब उसने ड्रैगन किंग को उसका बेटा लौटा दिया था। इसके बाद नेजा अपना वेपन लेकर वहाँ से चला जाता है। वहीं दूसरी तरफ जैकी और डी अपने नाव में बैठकर एक सिटी की तरफ बढ़ते रहते हैं, लेकिन वो दोनों ये देखकर एकदम से हैरान हो गए थे कि वो सिटी पूरी की पूरी डिस्ट्रॉय हो चुकी थी। वहाँ की सारी चीजें हवा में इस तरीके से फ्लोट कर रही थी मानो कि टाइम एकदम से रुक ही गया हो। जैकी जब वहाँ जाकर चेक करता है तब उसे वहीं पर एक क्लू मिल गया था जिससे कि वो कंफर्म हो जाता है कि वो जादुई तलवार यहीं कहीं है। इसीलिए जैकी अपनी सारी पावर्स इकट्ठा करता है और उस सिटी के पत्थरों के ऊपर फायर करता रहता है। कुछ देर बाद तो उस जगह पर एक अजीब तरीके का स्ट्रक्चर बनना स्टार्ट हो गया था और अब उन पत्थरों के अंदर से लाइफ ऑफ स्वॉर्ड बाहर निकलती है। जैकी और डी एकदम से खुश हो गए थे क्योंकि इसी पावरफुल तलवार को हासिल करने के लिए वो सब यहाँ पर आए थे, लेकिन ये सारी चीजें इतनी आसानी से तो नहीं होंगी। अब जैकी और डी का पीछा करते करते राजा का जनरल अपनी पूरी सेना के साथ वहाँ पर आ गया था, जिसे ऑब्वियसली वो तलवार चाहिए थी। इसीलिए अब जैकी और उन सिपाहियों में एक घमासान लड़ाई स्टार्ट हो जाती है, जिसमें जैकी अपनी बची हुई पावर का यूज करते हुए उनसे फाइट कर रहा था, पर उन सिपाहियों की क्वांटिटी काफी ज्यादा होने की वजह से वो सब जैकी को पकड़ लेते हैं। वहीं पर डी कैसे भी करके जैकी की मदद करना चाहती थी, पर वो करती भी तो क्या करती। पर अब डी को एक आइडिया आता है और वो उस पावरफुल तलवार को निकालने चली जाती है। जनरल के सिपाही भी उस तलवार को निकालने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उनके तलवार को टच करने पर ही वो पूरी तरीके से मिट्टी में मिल जा रहे थे, यानी कि उस तलवार को एक सच्चा इंसान ही चूज कर सकता था। पर जब डी उस तलवार को निकालने जाती है तब उसने तो तलवार को आसानी से पकड़कर बाहर निकाल दिया था, क्योंकि डी कोई इंसान नहीं थी। लेकिन अब उस तलवार को निकालने की वजह से वहाँ पर एक बहुत तेज धमाका होता है, जिससे कि सारी चीजें डिस्ट्रॉय होना स्टार्ट हो गई थी। जनरल के बहुत सारे सिपाही उस धमाके में मारे जाते हैं, पर अब उस तलवार की पूरी पावर्स खत्म हो गई थी। पर अब जैकी डी को पकड़कर अपने बड़े से पंखों का यूज करके उड़ने लगता है, क्योंकि अब उससे अपने आप पर भरोसा हो गया था। पर जब सूरज की किरणें डी पर पड़ती हैं तब वो एकदम से पुतला बन गई थी।
ये देखकर जैकी बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाता है, क्योंकि वो डी से प्यार करने लगा था और अब जैकी इन सारी चीजों का दोषी राजा को ठहराता है। इसीलिए अब वो पावरफुल तलवार लेकर अपने किंगडम की तरफ बढ़ने लगा था। जैकी तो रास्ते में नेजा और उस सैंड वाले वॉरियर से मिलता है जो उसकी मदद करने के लिए राजी हो जाते हैं और अब वो तीनों लगातार अपने किंगडम की तरफ बढ़ रहे थे। यहाँ राजा और दाजी के लोगों ने मिलकर अपने आसपास के सारे किंगडम्स पर हमला करना स्टार्ट कर दिया था, पर राजा जैसे ही सारे लोगों को मारता तभी सही टाइम पे वहाँ जैकी अपने दोस्तों के साथ आ जाता है और उन तीनों ने अपनी अपनी पावर्स का यूज करके राजा के सभी लोगों से लड़ना स्टार्ट कर दिया था। भले ही वो तीनों पूरी सेना के बराबर नहीं थे, पर वो तीनों टीम वर्क करते हुए उन सभी सिपाहियों को मारते रहते हैं। उस घमासान लड़ाई में जनरल भी मारा जाता है, लेकिन अब ये बात दाजी को पता चल गई थी, इसीलिए वो अपनी पावर्स का यूज करके जनरल को एक बहुत ही बड़े दानव में कन्वर्ट कर देती है और अब वो बड़ा सा दानव जैकी और उसके दोस्तों पर हमला करने चला गया था। वो मॉन्स्टर बहुत ही बड़ा होने के साथ साथ काले जादू का एक्सपर्ट भी था, इसीलिए जैकी, नेजा और वो वॉरियर चाह कर भी उसे हरा नहीं पा रहे थे। उन तीनों की सारी स्ट्रेटजी उस मॉन्स्टर के सामने बेकार पड़ रही थी और अब लग रहा था कि वो खतरनाक मॉन्स्टर उन तीनों को मार ही देगा। लड़ाई में जैकी के अंकल भी काफी घायल हो गए थे। जब जैकी का भाई अपने अंकल की मदद करने जाता है तब वो बताते हैं कि उसे कैसे भी करके पावरफुल तलवार को मास्टर के जादुई तालाब में लेकर जाना पड़ेगा, क्योंकि तभी उस तलवार की असली पावर्स वापस आ पाएंगी। यहाँ जैकी अपने दोस्तों के साथ उस दानव से लड़ता रहता है, पर तभी जैकी का भाई उस तलवार को लेकर तालाब में कूद गया था, जिससे कि तलवार की सारी पावर्स एक्टिवेट हो जाती हैं। और अब उस तलवार ने तो अपना मालिक जैकी के भाई को चूज कर लिया था, जिससे कि जैकी एक गोल्डन वॉरियर में कन्वर्ट हो जाता है और अब उसके पास दुनिया की सबसे खतरनाक शक्तियां थीं। अब जैकी का भाई तुरंत अपनी तलवार का यूज करके उस बड़े से दानव को दो पार्ट में काट कर डिवाइड कर देता है, यानी कि अब दाजी कुछ भी कर ले वो बच नहीं सकती थी, क्योंकि लाइफ ऑफ सॉर्ड की असली ताकत जैकी के भाई के पास आ गई थी। वहीं दाजी भी राजा के साथ मिलकर इंतजार कर रही थी जैकी की सेना से फाइट करने के लिए। और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दो, और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि सच में इससे मुझे काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरीके की मजेदार कहानियां ढूंढ कर लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सी या।